नमस्कार दोस्तों अनंद क्लास में मैं लक्षमी सिंग एक बार फिर आपका स्वागत करती हैं हम लोग पढ़ रहे थे नेशनल एजुकेशनल पॉलिसी जिसके मैंने एक बाग पढ़ाया था और मैंने आपसे बात कहीं थी कि मैं नेक्स्ट वीडियो में इसके चरन लेकर स्टेजेज ऑफ NEP 2020 इसने कितने चरनों में बाटा है यह कोशन हो सकता है कि कितने चरनों में NEP को बाटा गया है तो चार चरन में बाटा गया है चार-चरन है, foundation stage, preparatory stage, middle stage and secondary stage. तो इसको समझने के लिए मैंने table-wise आपको बना के दे रहे हूँ, ताकि आप एक जगह जब इसको रखोगे, तो आपको ये बहुत अच्छे से clear हो जाएगा. अलग-अलग इसके अगर बनाते हो, आप चाहो तो notes बना सकते हो, doesn't matter. बट अगर आप इस तरह से column बना के पढ़ोगे, तो आपको ज़्यादा जल्दी ही ये दिमांग में set हो जाना है. शुरू करें अपनी class, कहता है क्या, stages of NEP 2020, पहला stage है इसका, foundation stage, जिसमें बच्चा क्या है, age 3 से 8 साल तक रहता है, यहाँ पर पढ़ाई क्या होगी, बच्चा जो है 5 साल तक पढ़ रहा है, जिसमें से 3 साल बच्चा क्या होगा, pre-school में होगा, और standard 1 और standard 2 की भी है, तीन साल pre-school में है, और 7 के साथ standard 1, 2, 2 में भी बच्चा यहाँ पर पढ़ रहा है, foundation stage में, ठीक है, इस जगह पे नीती के अनुसार, जो हमारी नहीं सीक्षा नीती वनी है, उसके अनुसार बच्चा क्या सीख रहा है, यहाँ पर बच्चे के भासा का खोशल्व होगा, अव्यसी बात है, जो तीन साल का बच्चा है, अभी वो समाज में जब उतमे स्कूल के लोगों के साथ आएगा, तो नहीं नहीं भासाएं सीखेगा, तो यहाँ पर क्या है, बच्चे के language skill यहाँ पर डेवलप होगी, भासा कोशल्व सीखेगा, और सैक्षिक अस्तर का मुल ल्यांकन होगा, और उसका विकास करने का यहाँ पर प्रयास किया जाएगा, ओके, नेक्स्ट है, प्रिपेट्रे स्टेज, प्रिपेट्रे स्टेज क्या है, आट से ग्यारा साल की होगी, और यहाँ पर बच्चा किस क्लास में होगा, स्टेंडर्ड 3, 2, 5, यानि 3, 4 and 5, यह पर में ध्यान दिया जाएगा, बच्चे के संख्यात्म कॉसल, यानि की बच्चे को गनित आना चाहिए, बच्चे को क्यालकूलेट करना आना चाहिए, जोर घटाव आ जाना चाहिए, फिफ्त स्टेंडर्ड तक बच्चा यहाँ पर रह रह रहा है, ठीके, इस पर विसेश ध्यान दिया जाएगा और साथ के साथ बच्चे को छेत्रिय भाजा का भी ज्यान दिया जाएगा इस जगह कर ओके next है middle stage जो मादमी कस्तर जो मादमी कस्तर होगी एज क्या होगी बच्चे किस जगह पर 11 to 14 यर्ज का बच्चा होगा और उसके class क्या होगी ठीक है coding means क्या था problem solving ability उसमें develop की जाएगी उसको क्या होगा creative होगा और बच्चे की thinking capacity ज्यादा बढ़ेगी और reasoning जो तर्क शक्ती होती है उसका विकास ज्यादा होगा इसलिए यहां पर कह रहा है कि बच्चे को क्या करना है coding सिखाना है और साथ के साथ बच्चे को website the participant with you know over can युद्ग कि बच्चा एक्टिविटी मतलब उसको website breakfast कि एपने का मतलब यह है कि बच्चा जैसे कि यहां पे बच्चा क्या होगा बट्डन मनाना सीखेगा बागवानी करना सीखेगा धरी का काशह रहा ठीक है यह उसको vocational training जब दी जा रही है तो साथ के साथ उसको intern से भी यहाँ पर दी जाएगी Next कहता है secondary stage जिस जगा पर कह रहा है कि age जो होगी बच्चे की क्या होगी यह 14 से 18 years का बच्चे यहाँ पर हमारा हो चुका होगा class के standard क्या होगी 9 to 12 होगी और यहाँ पर इस stage की सबसे खास बात यह होगी कि बच्चे को किसी stream में नहीं पढ़ना होगा हमने पिछले में बात की थी आज में बात करेंगे stream के बारे में कि कह रहा है यहाँ पर कि यह बच्चा जो है किसी भी stream में नहीं पढ़ेगा में से हमारे हाँ fashion में तीन stream है science, arts and commerce ठीक है तो यहाँ पर कह रहा है कि बच्चे को हो सके science में सिर्फ math interesting लगता हो बट इस physics chemistry bio नहीं ओके यह हम कह सकते हैं या physics पसंद है तो math पसंद है बट chemistry bio उसको नहीं पसंद है उसको fashion design नहीं की कोई course में interest है मालो suppose करो तो क्या है कि बच्चा स्वतंद्र है अपने साथ math और physics के साथ साथ वह fashion designing भी ले सकता है ठीक है यह थोड़ा सा awkward सा आज पिशले generation के लिए थोड़ा सा awkward होगा कि यह situation कैसे बच्चा handle करेगा बट बच्चे के लिए कोई problem नहीं है बच्चा इसे खुश होगा क्योंकि जिस subject उसको interest होगा वह ज्यादा खुश होके पढ़ेगा ज्यादा मन लगा के पढ़ता है बच्चा उसके जिस चीज में interest होते वह काम अच्छे से करता है तो that means यहां पर जो है नई सिक्षा नीती ने इस चीज इस stream को हटा दिया है कि नहीं एक ठाना कि नहीं यह subject है तो इसके साथ यह कॉम्बिनेशन आपको मिलेंगे यह subject arts लोगे तो आपके साथ यह combination मिलेंगे commerce लोगे तो यह combination लेंगे नहीं अब कहता है कि बच्चा जो है stream के अंतरगात नहीं पढ़ेगा बसरते अपने मन पसंद विसे को खुद से चुनकर पढ़ेगा यानि बच्चा क्या है अब स्वतंत्र है ओके तो यह हैं हमारे चार स्ट्रीम हम बात करते हैं benefits of NEP 2020 कि इसके benefits क्या क्या है आखिर इसके lab क्या हमें मिल रहे है पहला तो हम लोगोंने अभी जस्ट बात की है streams के chain की streams का chain obvious है कि बच्चा जो अपने मन पसंद का subject नहीं ले पाता था कि भार की तरफ पढ़ता था जो subject नहीं पसंद होता अब आपने पसंद के subject पढ़ सकता है किसी भी subject को चुन कर फीक है यह हो गई इसकी बात दूसरी यह है कि मात्री भासा का प्रियोग मात्री भासा का प्रियोग और दूसरा हम क्या सकते हैं कि छेत्री भासा साथ में क्या है? छेत्री भासा यहाँ पर बच्चा क्या हो रहा है? कि मात्री भासा के प्रियोग करके भी मिल रहा है और साथ उसको अपनी छेत्री भासा का भी ज्ञान उसको मिल रहा है यहां पर टीचरों को भी बच्च क्या है उनको भी निर्देश दिया जाएगा कि बच्चों को वह उनकी भासा में ही उनके बिसे को समझाएं ठीक है फिर एक बात यहां पर हो रही है तीसरा पॉइंट यह एक चार साल का पांधिकरम और अनिवारिया सब्सक्राइब को इसको रहाते हैं उनके लिए चार साल का ब्यार्ड कोर्स होने अनिवारिया है जो यह course नहीं करवाते हैं जो भी विश्व विद्याले जो भी इनके institutions होते हैं बीड के अगर वो course नहीं करवाते हैं तो उनकी माननेता क्या है डिग्री रद कर दी जाएगे या किसी भी academic में जब वहां के teachers जो जाएंगे बीड करके जो बच्चे जाएंगे उनको माननेता न vocational studies की सुर्वात हो रही है ठीक है को कि vocational studies तो पहले भी होती थी लेकिन वो six standards से vocational studies नहीं होती थी अब जो है vocational studies में जोड दिया जा रहा है क्योंकि सरकारकार का यह target है कि 2025 सक 2025 तक उन्हें 50% छात्र चाहिए vocational के education से trained आप यह बाद समझ में कि इस चीज को कहता है क्या यानि vocational studies में एकदम हड़े class में जो होगी न उसमें कोई option नहीं कि बच्चा six standards में vocational class छोड दे वो एक subject के तौर पड़ाबारा है एक चीज और है कि सारिक सिक्षा physical education physical education पहले क्या था optional में भी आता था ठीक है लेकिन अब physical education को as a subject government ने क्या कर दिया है माननेता दे कर मतब यह एक एक जिसे का रूप है यह निकि एक्स्ट्रा में हम पढ़ रहे हैं पहले हम क्या करते थे एक्स्ट्रा में हमारा subject होता था इसके नंबर मतलब जूरते थे वो जैसे कि जिस subject में कम नंबर होता था उसमें इसका फिजिकल education का number जाके add होता था तब बच्चों को ग्रेडिंग बनती थी अब यह system हट गया है अब है physical education जैसे हमारे हिंदी इंग्लिश एसस्टी साइन्स है उस तरीके से इसको इंपोर्टेंस अब दी गई है physical education को as a subject next कहता है क्या टीचरों की भरती employment employment of teachers आप कह सकते हो इस चीज़ को कि टीचर की जो भरती होगी उसमें कहता है क्या कि टीचर को उनके युग्यता के according उनके test के लेकर टीचरों की भरती करनी है और ज्यादा से ज्यादा युग्य टीचर की भरती करनी है और इसके तहत कहता है क्या कि साथ में जो छेत्री भासा के यानि की प्रतेक भी से तो होते ही है लेकिन जो छेत्री भासा है उनके भी अलग अलग teacher की भरती होनी आवश्यक होगी और साथ के साथ जो retired teacher है उनको फिर से पढ़ाने के लिए उनको as a guest teacher उनको invite किया जाएगा नेक्स इसमें समय पर promotion of teachers ये भी तो इसमें हो जाएगा promotion of teacher की teacher को आप तो select कर लिया लेकिन teacher जो है अगर उसको आप उसके काम के according उसको अगर promotion नहीं देते हो तो teacher कहीं न कहीं job से satisfied अपने नहीं होता है तो इस जगह पर कहता है क्या कि teacher को employment के लिए अगर best teacher ले रहे हो तो उसके कारी के according उसको समय समय पर आपको promotion भी देना अनिवार्य होगा ओके ये सारी चीजे जो मैं बता रही हूं यह आपके NEP के अंतरगत आ रही है next इसमें कहता है NCTE NCTE का नाम सुना होगा इसको हिंदी में कहते है रास्प्रे अध्यापक सिक्षा परिसर्द National Council of Teacher Education अध्यापक सिक्षा परिसर्द इसके भी पार्टिक्रम में कह रहा है क्या कि सुधार होना जरूरी है यह जब सुधरेगा तभी तो यहां Employment of Teachers के Education जो आप सही दे सकते हो टीचर एजूकेशन अच्छा लेकर आएगा उसके तहट क्या है कि आप उसकी अच्छे आपको मिलेंगे तभी आप उसका प्रमोशन भी कर सकते और यह जब आपका सही होगा यहां जो बीड का टीचर चार साल का करेगा वह इसके अंदर उसके Education जो हो जाएगी सही हो जानी है तो कहता है क्या कि NCT में भी सुधार होना जरूरी है राश्ट्रिय अध्यापक सिक्छा परिसत जो है यह किस के तहत सुधार करेगा यह आपके NCRT के तहत जो है NCRT के तहत अपनी सिलेवस को चेंज करेगा ठीक है सेक्षिक पार्टिकरम जो इनका है टीचर एजुकेशन की इसको में सुधार करके और इसको योग्य बनाएगा ताकि टीचर हमारे योग्य बन सके और हमारा सिक्छा का अस्तर उपर उठ सके NCRT इसमें कहता है क्या MFIL की डिगरी को समाप्त कर दिया जाएगा MFIL अब नहीं होगा ठीक है MFIL की डिगरी अब नहीं मिलेगे Higher Education में MFIL की डिगरी होती थी अभी भी बहुत सारे subject के MFIL है उसके बाद दोग PhD करते है अब ये option खतम होने जा रहा है कि अब MFIL की डिगरी Higher Education में नहीं मिलने वाली है Next उसके रूची के अनुसार से छात्रों को उसके रूची के अनुसार से बढ़ावा भी देना है जैसे कि पहले हमारा क्या था कि Extra Co-Curricular Activities Co-Curricular Extra Curricular Activities बच्चा करता था तो उसमें हम क्या करते थे कि उसको Extra Co-Curricular Activities हम कहते हैं कि बच्चे Extra Activities जैसे कि खेल कर रहा है कोई specific खेले क्रिकेट है फुटबॉल खेल रहा है या बॉक्सिंग सीख रहा है कराटे सीख रहा है यह क्या है उसकी Extra Activities है नहीं अब सरकार कहती है क्या कि इस नीती के तहत इन सारी Activities को भी विसे का एक पार्ट बनाएंगे और बच्चों को इसके प्रती उनके रुचिक के एकॉर्डिंग उसको बढ़ावा हमको देना है ठीक है अब बोड एक्जाम जो है हमारे पहले बोड एक्जाम हमारे साल में एक बार होता था और बच्चे से बहुत ड़ते था प्री बोड से बच्चे के अंदर न वो ड़ड आ जाता है कि आप तो बोड आ रहा है बोड आ रहा है बच्चों के मतलब बिलकुल लगता है कि कैसे पढ़े साल बड पढ़े न पढ़े लेकिन प्री बोड से पढ़ने स्टार्ट कर जाते क्योंकि बोड आ रहा है इस ड़ को हटाने के लिए नई सिक्चा नीती ने बोड एक्जाम को साल में दो बार करेगा अब दो बार यह होगी साल में ठीक है क्योंकि जब बोड एक्जाम होता है तो बच्चे के उपर ज्यादा प्रेशर आता है कि पेपर देना है मुझे बोड का पेपर है कहीं न कहीं वो माइंड में रहता है हम लोग उस फेस से गुजर चुके हैं तो वह क्या है उस माइंड सेट को खतम करने के लिए एनीपी ने कहा कि नई अब बच्चे को उपर हम कोई एक्स्ट्रा बर्डन नहीं देना है बच्चा अराम से इंजॉय करके अपने क्लास को करे और पढ़ाई लिखाई को वो बहुत अच्छे से ले एक अपने लाइफ कर पार्ट की तरह ले ना के एक बडन की तरह ले तो वो एकाडमी को उसको अच्छा करने के लिए ताकि उसका अकाडमी का अस्तर उपर हो बोड एक्जाम को साल में दो बार करेगा इससे क्या है कि बच्चे के अपने अस्तर को वो सुधार सकता है कि एक board exam में मालो paper का नंबर थोरे से भी कमाते है तो बच्चा कि उसमें अपने आपको फिर से सही कर सकता है और next exam में अच्छा कर लेगा offline classes के साथ classes के साथ classes के साथ online classes भी होंगी बच्चों की यह भी इसमें फायदा है NEP में कि offline के साथ online classes चलेगी साथ के साथ reason यह है कि कुछ बच्चे जैसे कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि कुछ बच्चे अगर किसी भी कारण से class में टेंड नहीं हो पाते हैं कोई भी पारिवारिक reason भी कोई भी reason ऐसी हो सकती है तो उसको जादा से जादा बिद्याले से जोडने के लिए यह सबसे अच्छा तरीका है कि online classes अभी बच्चे को जोड सकते हैं ताकि उसकी पढ़ाई भी पीछे नहीं हो और बच्चा अपने पढ़ाई में पीछे नर है इसके तहट कहता है कि यहाँ पे जो हमारा syllabus होगा वह क्या होगा flexible curriculum होगा flexible curriculum होगा इसके तहट कहता है क्या academic bank credit और digital academic credit academic bank credit तयार का गठन करना है MEP के तहट academic bank credit तयार करना है और इसके तहट इसको transfer हम करेंगे digital academic credit में और higher institutions जो होंगे इस चेज़ को क्या करेंगे एक जगा संग्रहित इस्टोर करके रखेगा और जब बच्चा last year अपने class के last year में पहुंचेगा उस समय वो सारे credit points उसके जो है इकठे करके transfer कर दिये जाएंगे उसके final year में और सभी को जोर के इकठे उसके certificate में उसको दिया जाएगा यह क्या यह जो मैंने बात आपसे कहिए यह higher education में काम आएगी graduation level पे अब कहता है क्या कि इस नीती के ताथ 2030 तक each district के पास आपका क्या होना चाहिए higher education institution होना चाहिए higher education का institution होना चाहिए ठीक है और दो हजार चालिस तक क्या है दो हजार चालिस तक जितने institution होंगे उनके पास multi subjects आप कहा सकते हो multi यानि कि बहु बिस्यक subjects वहाँ पे पाठिक्रम में include होने चाहिए सभी higher education जितने institution बनेंगे उन सभी में 2014 तक सभी subjects होने चाहिए ताकि बच्चे के पास सारे options हो यह नहीं कि हमारे district का बच्चा जो है किसी और district में जाके अपनी पढ़ाई कर रहा है अपने मन पसंद विसे के लिए क्योंकि बच्चे के आने जाने में जो असुभधा होती है कहीं पे उस time को manage कर सकता अगर उसके district में ही उसको higher education की उसके पसंद की subject उसको मिल जाती है तो ओके तो आप मेरे इस बात से agree होंगे क्योंकि अगर आपनों प्रॉब्लम मिली होगी अब तक जितने भी बच्चे हैं उनको यह प्रॉब्लम हुई है कि अगर उनके पसंद की institution नहीं मि institution तो पसंद मिले या ना मिले लेकिन subject अच्छा नहीं मिलता है अगर subject अगर आपके पसंद की है और अच्छा institution चाहिए तो उसके लिए बच्चा दूर तक जाता है ठीक है तो इस चीज़ में कहता है कि अब government कहती है कि नहीं प्रतेक state में प्रतेक जिले में आपका खुद का higher institution होना चाहिए और उसमें आपको बिसे आपके पसंद के होने चाहिए इसलिए multi subject सभी institutions में होने must है ठीक है कि graduation जिसको हम लोग यूजी भी कहते हैं अब यह जो है तीन साल का था अब हो गया यह तीन से चार साल का हो गया पहले तीन का था तीन से चार साल का होगा मतब यह नहीं पढ़ना कि तीन से चार साल का होगा पहले तीन था किस आप कह सकते हो तीन से चार साल का होगा इस जगह पे कह रहा है कि अब बिच के पास यूजी यूज जब हम लोगों ने graduation किया था तो चाहे अभी भी जो बच्चे कर रहे हैं उनमें यह option नहीं है कि हम बीच में अपने academy को आप नहीं छोड़ सकते यानि कि आपको graduation के degree नहीं मिलेगी अब option यह है बच्चे के है तब भी डिग्री मिलेगी बट हर एक डिग्री की position अलग-अलग होगी माननेता अलग-अलग होगी मिलेगी यूजी की डिग्री graduation की बट माननेता अलग-अलग होगी क्योंकि आप जो बच्चा चार साल पढ़ेगा उसको दो साल पढ़े हुए बच्चे के graduation की डिग्री मिलेगी बट अगर बच्चा चार साल तक अगर यह graduation पूरा complete करता है अपने पसंद के पिसे के साथ तो भी उसको research की डिग्री मिलेगी ठीक है यानि एक चीज़ और इस जगा पर कह रहा है कि अगर बच्चा graduation में दूसरा subject लिया दूस फर्स्ट एयर में दूसरे सेकेंड यर में उस पसंद नहीं आया उसने चेंज कर दिया इसरे यर भी वह चेंज कर सकता है चौथे यर भी चेंज कर सकता है अब आप कहोगे कि तब तो क्या उसको नंबर क्या मिल रहा है क्या पढ़ रहा है नीटी को यह मतलब है कि बच्चा पढ़ना चाहिए उसको knowledge होना चाहिए knowledge first है तो कहता है कि अगर first year में बच्चा suppose उसने geography लिया कोई बात नहीं जोग्राफी पढ़ लिया बहुत अच्छे से एक साल उसने पढ़ा अब उसने paper दे दिया भाईया paper दे दो तुम बीच में नहीं छोड़ सकता है first year को उसमें complete किया उसके भी उसको point मिल गया credit point फिर कहता है second year में उसमें change करके उसने ले लिया maths अब वह math नंबर इसके इस year में जाके add होने हैं आप जिसकी हमने बात कहीं थे न credit points credit मिलेगी इसको और साथ के सांद जो degree मिलेगी इसको overall 4 साल की वह उसकी क्या होगी research की degree मिलेगी 3 साल तक पढ़ेगा graduation की degree होगी 4 साल तक पढ़ेगा उसकी research की degree होगी है कि एक NTA जो परिक्षा लेती है आपकी national test agency यह सभी जितने भी competitive exam है सबके लिए इस entrance test को क्या कर दिया गया है अब यह general entrance test general entrance test लागू करेगी जो सभी ही सब जितने भी exams होते है न competitive जिसको NTA conduct करता है उसको अब नाम दिया जा रहा है general entrance test कर दिया जाएगा ठीक है और शन है हमारे जैसे कि government को हम लोग अलग रखते है प्राइवेट को अलग रखते है नहीं अब कहता है क्या जितने भी government हैं और private हैं सभी को माननेता एक जैसी मिलेगी government and private institutions जो हैं इन सभी को माननेता एक समान की होगी इनकी degrees की माननेता भी एक समान की होगी ओके फिर कहता है क्या कि एक चीज़ और है e-learning पर e-learning पर जोड़ देना है e-learning पर जोड़ देना है NEP के तहट क्यों कि किताबों के बोज को कम करना है ताकि बच्चा जो है ज़र्दी connect होता है e-learning से तो क्या है कि उसकी किताब के बोज भी कम हो जाएगी इसके और एक चीज़ कह रहा है कि कोरोना टाइम में बहुत बच्चों की बढाई एफेक्ट हुई थी, ठीक है, इसके लिए NEP कहती है क्या, कि अब जो है, किताब का जो बोजोगा, सिलेवस, सिलेवस जो है, वो 30% सिलेवस जो है, अब कट है, कट है ठीक है सिलेवस जो पहले थे उसमें से 30% सिलेवस अब कट कर दिया गया है ठीक है तो ऐसे भी बस्ते का बोज कम हो गया और यहां करता है अगर यह लर्निंग को हम बढ़ावा देते हैं तो इससे क्या है कि बच्चों को ऐसे भी किताब का बोज कम हो जाएगा और एक पर कहता है कि जो आपके disabled child होते हैं disabled child उनकी जो education होगी उसके भी सिलेवस में कहता है क्या करिकुलम में में बदलाव किया जाएगा उसके disabled child के भी करिकुलम में बदलाव जरूरी है क्योंकि जहां सारी चीज़े बदल रही है वहां इन बच्चों के लिए खास कर बदलाव बहुत ही जरूरी है तो कहता है क्या कि यह सारे पॉइंट मैंने आपको दिये हैं 22 पॉइंट्स आपको दिये हैं जो मैंने कहा था कि benefits of NEP 2020 और एक चीज मैं आपको चलते चलते बताना चाहती हूं कि यह जो नया session हमारा आ रहा है इस नय सेशन यानि कि अप्रिल से एक अप्रिल से बच्चों के नय सेशन स्टार्ट हो जाते हैं तो इसी से government जो है all over इंडिया में NEP 2020 लागू होने जा रही है ठीक है तो आसा करते है कि आपको यह सारी चीजे समझ में आ गई होंगी और है कि आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आया होगा नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलती हूं ने टॉपिक के साथ जादा से जादा लाइक और सब्सक्राइब करिए और जो मेरे वीडियो को देखते हैं वो लाइक भी ज सब्सक्राइब भी जुरूर करिए मिलती हूं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार